तो हेलो कैसे हो भाई लोग सब्सक्राइब लोग का एक और नई वीडियो के अंदर सु गाईज गाईज जैसे कि अपनों को पता है है क्लान वो लीग अपनी चरी यह है यहां पे एंड यह हमारा सेकंड राउंड है एंड देख सकते हो हम लोग ने गाई यहां पर फिप्टी चरही है वो नंबर टू पर ठीक है गाइज पंद्रा में से टोटल साथ अटैक्स हम लोगों पर अंदर कॉनसे रूप है हमको कुछ नी पता फ्रेश इट में रिष्टा निकालना बहुत मुश्किल हो जाता लेकिन फिर भी गाइज हम लोग ने यहां पर साथ वेसिस को ट्रिप निकाला है एंड वन अव दी मोस्ट कॉमन अटैक्शनी कौन सी थी इन सभी अटैक्श में वो थी गाइज पेका प्लस येटी एंड वन अव दी बैस्ट कॉम्बो है गाइज टानौल 13 के उपर ये वाला सब्सक्राइब करो कर लो यार 25,000 सब्सक्राइबर के हम लोगे बहुत ज़्यादा नजीक है सब्सक्राइब करो नोडिये शम्बैल दवाने से बंदय चैनल पर फॉस्ट आता है एंड लाइक केम करते हैं गाइस चारसो एक लाइक आस वह यह कंप्लीट करवाद ना एंड क ने करो यार क्योंकि कमेंट करोगे तभी तो बाइका चनल चलेगा तो चलिए गाइस दोनों पर सब्सक्राइब कर रहा है अड पांच यहां पर यह तीज कर निकार रहा है जैसी यहां पर बंदा अपनी जंप रहा है पहली जंप पैर यहां पर डाला जाल पीछे से आगे अपना आइस गोलम और भी बाकी बाकी के बचुक्यों त्रूप सा जाएंगे यह ती जा जाएंगे healers हाजएंगे and heroes हाजएंगे king, queen and warden and opponent का cc निगल चुका है तो उसके उपर कर दिया यहां पर poison पहली रे spell डाल दिया है ताकि फटा फरसे यहां पर tunnel down हो जाए and warden की ability भी यहां पर use कर दिया है cc यहां पर थोटी सी दिक्कत दे रहा है लेकिन वह भी यह जल्दी down हो जाएगा second jump spell देख रहे हो guys क्या accurate jump spell डाल यह बहुत सारे compartment यहां पर open हो रहा है यहां पर यहां पर यहां पर निकल चुक है और राम से अभी बच्चे नहीं भाईसा बेस के ओपर कुछ क्यूंकि अभी स्टोंस लामर के अंदर यहां पर बैलोंस है बैलोंस यहां पर निकल चुके है और डिफेंस को कर देगा वो freeze एंड भी हेट स्पेल भी बच्च हुई है देखते हैं हेट स्पेल को वह कहां पर यूज़ करेगा या फिट स्वैग हो जाएगी हेट स्पेल लेट सी गाइज़ क्वीन अपनी बापस चली गई है क्वीन कहां जान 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 आ गाइज है यहां पर बैलोंस है वह वहीं पर क्लीनप करने लगोंगे और भी हेट स्पेल बची है हेटसपेल को यूज कर दिया है आप लोगे इसको स्वैग भी बल सकते हो हेटसपेल को और हाँ गाइस मैं हेष्ट बोलता हूँ हेटस नहीं बहुत सारे बंदे कमेंट करते हैं कि भाई हेटसे बोलते हैं तूँ हेष्ट बोलता हूँ हां यहां पर बंदा क्या यूज कर रहा है बाइट स्पेल बंदा यहां पर बाइट स्पट यूज कर रहा है तो आर्या एन्ट एक यू और यहां पर लीए ल village कि वह टंव ऑट जी ड्रेयंट करेट yeah और यह टो लोन इस वहां पर एक सीखिंग एर माइन को निकाल लिया 9 परसेंट निकल चुक है फॉनल यहां पर क्रेट हो जाएगा जैसे यह टेसला डाउन हो चुक है और वहां पर फॉनल क्रेट हो गया गाईज बच्छे वह पेकाज आ जाएंगे यहां पर वो रिकर आ जाएगी और यह तीज वोर्डन अबिटी यूज कर दी क्योंकि बहुत सारी डिफैंसे वहां पर टार्ग्ड कर रहते हैं अपने टूप्स के उपर फॉर इंफर्नोज एक्स बोज स्कैटर शोट इगल आर्टिलरी तो काफी अच्छा डैमेज पॉंचर रहा था अपने टूप्स को सो वोर्डन के यूज कर दी काफी सही किया और चिजिसे निकला यहां पर लाँड कोई पॉजन स्वेल भी नहीं है तो लाँड हो थोड़ी सी दिक्कत दे शकता था इस एक में लेकिन पीछे क्वीन थी अगर पर बटक जाती तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती थी गाइज अपना चिंग जो उपर और ट्वीन के अबलीटी यहां पर यूज हो जाएगी एक विज़ा टावर डाउन हो गया सेक्ट वाला भी डाउन हो जाएगा इनफर्नो टावर को फ्रीज कर दिया अभी एक फ्रीज स्पेल बच्ची हुई है उसको भी डाल देगा इस इनफर्नो टावर के उपर तो दियृब और याइट पर आण डेख सकते हो सब कुछ डाउन हो चुका है जितने वी डिफ्रन खेज सब कुछ डाउन होच्थ और बभी भी बहुत सरे टूस बचे रहे या को चार हेटी यूज कर रहा था बंदा और चारों के चारों के और को आएट यांपर बच भड़ पर एटैक और यह वाला आर्मी कॉम्बो देखो गाइज बंदा यहां पर आठीए यूज कर रहा है पेका सिर्फ यहां पर एक ही उस कर रहा है वह एंड इस पेल्स को भी आप लोग देख सकते हो बंदा वहां पर चार अर्थविक इस पहली यूज कर रहे है तो लेट सी और वोडन यहां पर काफी अच्छा फनल भी क्रेट कर देगा अपने येटीज के लिए ताकि जो अपने येटीज है वह सीधा कोर में जाए और हाँ जब भी आप लोगे वोडन वोग को यूज कर रहे हो ना टाइम का थोड़ा द्यान रखना क्यूंकि वोडन वोग जो है न कर बगहरे यूज नहीं कर रहा है तो यार वोल वेकर ने काफी अच्छा काम कर दिया और सारे के सारे येटीज यहां पर डाल दिये पीछे से आगए अपना सीग बैरेक्स जो कि अपनी न्यूज सीग मिशीन है तो नेडो ट्रैव वहां पर ट्रिगर हो चुका है जब डाल निकल चुका है अभी भी यह बहुत सारे यहां पर बच हुए है फाइनली यहां पर उसने अपनी लास्ट वाली हिली स्पेल डाल दी अभी स्पैल में क्या बच है सिर्फ एक पोईजन स्पेल बच हुई है सीग बैरेक्स के अंदर मैक्स लेवल के होक्स यहां पर निकल यहां पर फूटने वाला है लावा हुट यहां पर फूट चुका है लावा पॉपस के उपर यहां उसने पनी पोईजन स्पैल डाल दी एंड इस तरफ भी देख सकत हो गाइस होक्स यहां पर काफी अच्छे काम कर रहे हैं अभी भी यहां बहुत सारी एटी बच हुए है अपनी जितनी भी हिलर साना वह सारी की सारी लोग हो चुकी है अपने यह टी माइट के उपर यह टी माइट नहीं यह टी के ऊपर ठीक है गाइस तक तो यह अटाइक एकदम सही चल रहा है और होक्स बचे हुए यह टीज बच हुए और राम से ट्रिपर निकल जाएगा कोई नहीं रोग सकता क्वीन के अपर यूज कर दी यह गया यहां पर बेस ट्रिपल अराम से यह वाला बेस यह ट्रिपर निकल अगे अगर वह लोग नहीं जीतने वाले अगर हम लोग इस सब्सक्राइब करो लाइक करो कमेंट करो और लाइक करो प्लीज करवा देना एंड हां यार कमेंट जरूर करना आज की वीडियो में में मिलता है आप से लिए वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई झाल